तो हाई प्रोटीन वेजिटेरियन फूड्स में नंबर एक पर आते हैं सोया चंक्स। वेजिटेरियन लोगों के लिए सोया चंक से बेहतर प्रोटीन सोर्स शायद ही कोई दूसरा हो, क्योंकि इसमें आपको जो प्रोटीन मिलता है वो कंप्लीट प्रोटीन होता है, यानी इसके अंदर सभी ज़रूरी अमीनो एसिड्स मौजूद होते हैं जो कि प्रॉपर मसल ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। और दूसरा, इसके अंदर आपको हाई क्वालिटी ऑफ प्रोटीन मिलता है, तो इसीलिए नॉन वेज फूड्स के बराबर ही इसके अंदर प्रोटीन आपको मिलता है। तो अब आपको ये नहीं सोचना कि हम तो वेजिटेरियन हैं और हम अपनी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कैसे पूरी करें, क्योंकि आपको बता दूं कि 100 ग्राम सोया चंक्स के अंदर आपको बावन ग्राम तक प्योर प्रोटीन मिल जाता है। और सिर्फ प्रोटीन ही नहीं बल्कि इसमें आपको कुछ अमाउंट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स भी मिल जाते हैं और फैट इसके अंदर लगभग जीरो परसेंट ही होता है। इसके अलावा आयरन, कैल्शियम और फाइबर भी इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। तो ये बहुत अच्छे से आपकी मसल ग्रोथ का काम करता है। और इसके अलावा ये आपकी स्किन, बालों और हड्डियों को भी हेल्दी और मजबूत बनाने का काम करता है। अब देखिए, किसी भी चीज को ज्यादा अमाउंट में खाना सही नहीं होता, तो सोया चंक्स आप दिन में 50 ग्राम तक ही खा सकते हैं और 50 ग्राम में आपको 26 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। तो इसे खाने का सही तरीका यह है कि आप दो गिलास पानी में 50 ग्राम तक सोया चंक्स को डालकर तीन से चार मिनट के लिए गैस पर इन्हें पका सकते हैं और इसके बाद जब ये नरम हो जाएं तब आप इन्हें खा सकते हैं। और जो लोग ये सोचते हैं कि इससे एस्ट्रोजन बढ़ जाता है, तो ऐसी कोई भी साइंटिफिक रिसर्च मौजूद नहीं है, तो आप इन्हें टेंशन फ्री होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर दो, हाई प्रोटीन veg food है भुना हुआ चना। भुने हुए चने को आप स्नैक्स के तौर पर भी खा सकते हैं और इसके अंदर फैट मौजूद नहीं होता और कैलोरीज भी इसके अंदर कम ही होती हैं। और फ्रेंड्स, 100 ग्राम भुने हुए चने में आपको लगभग 19 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाता है और ये आपके हार्ट के लिए भी अच्छा होता है और मसल ग्रोथ के लिए भी ये काफी अच्छा होता है। तो आप भुने हुए चनों को अपने बैग में या अपनी ऑफिस टेबल पर रख सकते हैं और जब आपको अपने काम के बीच में थोड़ी भूख लगे या कुछ खाने का मन हो तो आप इन्हें खा सकते हैं, जिससे आपको अच्छे अमाउंट में प्रोटीन भी मिलता रहेगा। नंबर तीन, हाई प्रोटीन veg food है पनीर। और पनीर बॉडी बिल्डिंग वर्ल्ड में एक बहुत ही पॉपुलर प्रोटीन सोर्स है और नॉन वेजिटेरियन लोग भी इसे अपनी मसल बिल्डिंग डाइट में काफी ज्यादा शामिल करते हैं, क्योंकि इसमें आपको 100 ग्राम पनीर में 20 ग्राम तक प्योर प्रोटीन तो मिलता ही है, साथ में आपको मसल ग्रोथ के लिए और भी जरूरी न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, जैसे काफी अच्छी मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स इसमें आपको मिलते हैं, गुड फैटी एसिड्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। इसके अलावा ल्यूसीन आपको इसमें मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा और जरूरी अमीनो एसिड है मसल ग्रोथ करने के लिए और वर्कआउट परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए भी। इसके अलावा प्रोटीन में आपको केसीन प्रोटीन भी मिलता है और केसीन प्रोटीन भी मसल्स का साइज बढ़ाने के लिए और मसल ग्रोथ करने के लिए काफी अच्छा होता है। इसके अंदर जो अमीनो एसिड्स आपको मिलते हैं वो धीरे धीरे आपके ब्लड में मिलते हैं और ये प्रोटीन धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है। तो आपको इसे शाम के टाइम डिनर के साथ लेना चाहिए, जिससे कि ये रात में सोते हुए काफी अच्छे से आपके टूटे हुए मसल सेल्स को रिकवर कर देता है और रिकवरी प्रोसेस में आपके मसल्स की ग्रोथ करता है। वैसे इसमें आपको विटामिन बी ट्वेल्व, कैल्शियम और विटामिन डी भी मिलता है, जो कि आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए काफी अच्छा होता है। वैसे पनीर में जितना प्रोटीन आपको मिलता है उतने ही हेल्दी फैट्स भी आपको इसमें मिलते हैं और इसे आपको पोस्ट वर्कआउट में ना खाकर लंच में या डिनर में आपको खाना चाहिए। नंबर चार पर हाई प्रोटीन वेज फूड है हरी मूंग दाल। तो हरी मूंग दाल में प्रोटीन तो काफी ज्यादा होता ही है, साथ में इसमें फाइबर भी अच्छे अमाउंट में होता है। वैसे इस दाल को डाइजेस्ट यानी हजम करना भी आपके लिए काफी आसान होता है और 100 ग्राम हरी मूंग दाल के अंदर आपको 24 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाता है। तो अगर आप एक वेज पर्सन हैं तो आपको अपनी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए हरी मूंग दाल को इस्तेमाल करना काफी अच्छा होता है। इसके अलावा दूसरे भी जरूरी न्यूट्रिएंट्स आपको इसमें मिलते हैं जो आपकी बॉडी के लिए काफी जरूरी होते हैं, जैसे कि इसमें अच्छे अमाउंट में आपको iron, magnesium, folate, vitamin E, vitamin C और विटामिन के इसमें आपको मिलते हैं। इसके अलावा अच्छे अमाउंट में एंटीऑक्सीडेंट्स भी आपको इसमें मिलते हैं। तो या तो आप जिस तरह से घर में दाल बनती है इस तरह से बनी हुई दाल आप खा सकते हैं, या फिर आप स्प्राउट की तरह से इसे खा सकते हैं, यानी कुछ घंटे आपको इसे भिगो कर रख देना है जब तक इसमें से ये सफेद पार्ट ना निकल आए और फिर आप इसे खा सकते हैं। वैसे स्प्राउट की फॉर्म में खाना इसे ज्यादा बेनिफिशियल होता है। फ्रेंड्स, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। नंबर पांच पर हाई प्रोटीन वेज फूड है पीनट यानी मूंगफली। फ्रेंड्स, मूंगफली के अंदर हाई क्वालिटी प्रोटीन और इसके अलावा दूसरे जरूरी न्यूट्रिएंट्स आपको मिलते हैं जो कि मसल ग्रोथ करने के मामले में बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होते हैं और इसी वजह से मूंगफली यानी पीनट से बना हुआ पीनट बटर आजकल बॉडी बिल्डिंग में इतना ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। तो 100 ग्राम मूंगफली खाने पर आपको 25 ग्राम तक प्रोटीन मिलता है और इसमें जो कैलोरीज होती हैं उसमें भी 20 से 25 परसेंट कैलोरीज प्रोटीन वाली कैलोरीज ही होती हैं। और प्रोटीन के अलावा इसमें आपको vitamin C, iron, vitamin B six, magnesium, sodium और पोटेशियम भी मिल जाता है। और जो फैट इसमें आपको मिलता है वो भी हेल्दी फैट होता है। तो जैसे गर्मियों के मौसम में मूंगफली नहीं मिलती तो आप मूंगफली से बना पीनट बटर इस्तेमाल कर सकते हैं। पर फ्रेंड्स, सही कंपनी का ऑर्गेनिक पीनट बटर इस्तेमाल करना भी जरूरी है, क्योंकि ज्यादातर कंपनियां पीनट बटर बनाते हुए उसमें अनहेल्दी चीजों का इस्तेमाल करती हैं। वैसे एक अच्छी कंपनी का पीनट बटर अगर आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक आपको दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप एक अच्छा और ऑर्गेनिक पीनट बटर अपने लिए ऑर्डर कर सकते हो, या फिर सिंपली आप अपने एरिया की मार्केट से भी बताए गए पीनट को खरीद सकते हो। वैसे पीनट बटर को आप नाश्ते में ब्रेड पर लगाकर या फिर रोटी पर लगाकर खा सकते हो। नंबर छह हाई प्रोटीन वेज फूड है चिक पीस यानी सफ़ेद या फिर काले चने। फ्रेंड्स, चने के अंदर भी आपको अच्छे अमाउंट में हाई क्वालिटी प्रोटीन मिलता है, जो कि आपकी मसल्स को ग्रो करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है और इसमें आपको कार्बोहाइड्रेट्स और हेल्दी फैट, इसके अलावा vitamin C, iron, vitamin B six, magnesium, sodium और पोटेशियम भी मिल जाते हैं, जो कि आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। और प्रोटीन की अगर बात करें तो 100 ग्राम चने में आपको 19 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाता है। तो अगर आप वर्कआउट करते हैं और अपनी मसल्स की ग्रोथ करना चाहते हैं तो चने को आप लंच में या डिनर में बनवा कर खा सकते हैं। नंबर सात पर हाई प्रोटीन वेज फूड है टोफू। फ्रेंड्स, टोफू को सोया मिल्क से बनाया जाता है, जैसे कि दूध को पनीर से बनाया जाता है। और अगर आप कोई ऐसा प्रोटीन सोर्स ढूंढ रहे हैं जिसमें कम से कम कैलोरीज और फैट हो तो टोफू एक ऐसा ही प्रोटीन सोर्स है। और 100 ग्राम टोफू के अंदर आपको 8 ग्राम प्रोटीन मिलते हैं। फ्रेंड्स, प्रोटीन इसमें थोड़ा कम मिलता है, मगर ये मसल ग्रोथ में काफी अच्छे से काम करता है, क्योंकि इसके अंदर सभी जरूरी अमीनो एसिड्स भी आपको मिलते हैं जो कि मसल ग्रोथ करने के लिए काफी जरूरी होते हैं। नंबर आठ पर वेज हाई प्रोटीन फूड है whey protein. Friends, whey protein vegetarian लोगों के लिए one of the best option है, अपनी कंप्लीट प्रोटीन रिक्वायरमेंट को पूरा करके तेजी से मसल ग्रोथ करने के लिए। और वे प्रोटीन का एक स्कूप लेने पर आपको लगभग 24 से 28 ग्राम तक प्योर प्रोटीन मिलता है और ये डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी का वे प्रोटीन इस्तेमाल करते हैं। फ्रेंड्स, वे प्रोटीन का इस्तेमाल करने पर आप लीन मास अपनी बॉडी में काफी तेजी से बढ़ा सकते हो, क्योंकि इसके अंदर काफी अच्छे बैलेंस में अमीनो एसिड्स मौजूद होते हैं। और पोस्ट वर्कआउट में अगर आप वे प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए सबसे अच्छी चॉइस होती है, क्योंकि वर्कआउट के बाद इसे अगर आप लेते हैं तो बहुत ही कम टाइम में ये डाइजेस्ट हो जाता है और आपकी टूटी हुई मसल्स की रिकवरी और रीबिल्डिंग में लग जाता है। वैसे एक सही कंपनी का वे प्रोटीन लेना भी काफी जरूरी होता है, क्योंकि बहुत सी कंपनियां सिर्फ पैसा बनाने के लालच में आपको वे प्रोटीन के नाम पर इस तरह का पाउडर देती हैं, जो कि आपके अलग अलग ऑर्गन्स के लिए काफी नुकसानदेह होता है। तो अगर आप एक अच्छी कंपनी का वे प्रोटीन खरीदने की सोच रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने वे प्रोटीन की बाई लिंक दे रखी है, जिस पर क्लिक करके आप वे प्रोटीन खरीद सकते हैं या फिर कंपनी का नाम आप चेक कर सकते हैं और अपने एरिया की मार्केट से भी आप इसे खरीद सकते हैं। नंबर नौ पर हाई प्रोटीन वेज फूड है मिल्क यानी दूध। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दूध आपकी रोजाना की डाइट में जरूर शामिल होना चाहिए, क्योंकि दूध के अंदर कंप्लीट और हाई क्वालिटी प्रोटीन आपको मिलता है और इसके अंदर सभी जरूरी अमीनो एसिड्स भी आपको मिल जाते हैं। तो 250 ml दूध यानी लगभग एक गिलास दूध के अंदर आपको 8 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है, पर साथ में आपको जरूरी अमीनो एसिड्स भी मिलते हैं, जिससे कि ये आपकी मसल्स को रिपेयर करता है और रीबिल्डिंग प्रोसेस में आपकी मसल्स ज़्यादा ग्रो होती हैं। इसके अलावा आपकी एथलेटिक परफॉर्मेंस भी अच्छी होती है और आपकी बॉडी में ताकत को भी ये बढ़ाता है। इसके अलावा दूध में आपको अच्छे अमाउंट में कैल्शियम और विटामिन डी भी मिल जाता है, जो कि आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पर पैकेट के दूध से अलग अगर आपको असली भैंस का या गाय का दूध मिल सके तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। फ्रेंड्स, इसी तरह की फिटनेस रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट करके हमें बताएं कि अगली वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं। Bye friends, take care.